हाई इस्ट्वेंट्स कैसे हैं आप सब लोग मुझे उमीदेगे आप सब लोग बहुत बढ़िया होंगे तो इस्ट्वेंट्स आज के सिप्रियर लेक्चर में हम लोग बात करेंगे 10th क्लास के चैप्टर कॉडिनेट जोमेट्री की एक्साइज 7.1 से चैप्टर के लिए और हम लोगों को क्या करना है और चेक करना हो कि दिये गए तीनों पॉइंट्स को लिनियर है या फिर नहीं है तो वैसे तो हम लोग एक फॉर्मूला जानते है डारेक्ली उसे लगा के हम लोग चेक्र सकते हैं बढ़ इस वीडियो लेक्शर में हम लोग क्या करेंगे इन तीनों पॉइंट्स की को लिनियरिटी चेक करेंगे with the help of distance formula अब कैसे करते हैं वो जरह समझ लेते हैं जब भी कभी हम लोगों को तीन पॉइंट्स दिये जाए सपोस ए यह है बी यहाँ पर है और सी कहीं यहाँ हम लोगों को चेक करना है कि क्या यह दिये गए तीन पॉइंट्स को लिनियर है या फिर नहीं है दो उसके लिए क्या करें सबसे पहला तो पॉइंट ए और बी के बीच की distance calculate करो फिर बी और सी के बीच की distance calculate करो और जब यह तीनों डिस्टैंस हम लोग कैलकुलेट कर लें त करता हूँ, हम लोग जब तीनो distances calculate कर लें, तो फिर उसके बाद हम लोग देखते हैं कि क्या दो छोटी जो distances है, उनका sum तीसरी आने की बड़ी distance के equal है या फिर नहीं है, अगर है तब तो collinear है, और नहीं है तो फिर collinear नहीं है, तो यही concept हम लोग इस question में लगाने जा रहे हैं, हम लोग इन तीनों points को check करने जा रहे है, whether these are collinear or not तो सबसे बहुत क्या करें, इन तीनों points को हम लोग name देते हैं, ठीक है तो चलिए name देते हैं let पहला point A है और इसके coordinates 1,5 है दूजरे point को B name दे दिया और इसके coordinates 2,3 है तीसरा point C है और इसके coordinates minus 2,1 है ठीक है, be the points तो हम लोगों ने क्या किया है तीनों points को name दे दिया अब हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहला point A और B की बीच की distance calculate करेंगे, तो जब भी हम लोगों को 2 points के बीच की distance calculate करनी होती है, तो क्या करते है देखो, एक point के coordinates को तो X1, Y1 consider करते है जबके दूसरे के coordinates को X2 Y2 है ना, और फिर क्या करते है distance formula लगा देते है और distance formula क्या होता है, D equal to under root में X2 minus X1 का whole square plus Y2 minus Y1 का whole square, ठीक है चले लगा देते है, इन दौनों points की बीच की distance calculate करने के लिए तो A और B की, बीच की distance निकालने तो इसको दिखा सकते है A, B से and this equal to X2 minus X1 तो X2 केता है, यह है 2 minus X1 क्या है, 1 और इसका square, plus Y2 minus Y1, यानि की 3 minus 5 का square so this can be written, देखो 2 minus 1 का मतलब क्या हुआ, 1 तो यहाँ पे लिखा 1, और इसका square plus 3 minus 5 का मतलब हुआ minus का 2 और इसका square so this can be written, 1 का square गरोगे तो 1, एक negative number का square गरोगे तो positive, और 2 का square किया तो 4, correct है तो इक क्या निकल गया गया, 1 plus 5 4 का मतलब 5, इसका मतलब A, B की बीच की distance क्या है, root 5, units निकल के आती है, अब हम लोग point B और C के बीच की distance calculate करेंगे, तो इसके लिए हम लोग एक point के coordinates को तो x1, y1 जबकि दूसरे point के coordinates को x2, y2 consider करेंगे और क्योंकि यहाँ पे दोनों coordinates कैसे हैं, negative है, तो ऐसे case में हम लोग क्या करते हैं, उस point के coordinates को x1, y1 consider करते हैं, ठीक है, तो हम लोग क्या कर रहे हैं, इसको तो x2, y2 consider कर रहे हैं, और इसको x1, y1 consider कर लेते हैं और अब निकालते हैं, दौनों points के बीच की distance, now B is equal to under root में x2, x2 का मतलब 2 minus x1 का मतलब, देखो 2 मैसे minus 2 को minus करेंगे, तो negative number को जब minus किया जाता है, तो positive, ठीक है, तो क्या लिख सकने, 2 plus 2 2 plus 2 का whole square plus, y2 minus y1, यानि कि 3 minus minus 1 है न, तो क्या हो जाएगा 3 minus minus plus हो गया, और ये 1, और इसका square, further इसको करो, solve, 2 plus 2 का मतलब 4, और ये बन गया 4 का square, फिर 3 plus 1 का मतलब 4, और ये 4 का square so this can be written, 4 का square करोगे तो 16, यहाँ भी 16 हो गया, और जब दोनों को plus करोगे, तो under root 32 और under root 32 को हम लोग क्या लिख सकते है, देखो इसको लिख सकते है हम लोग 4 root 2 कैसे, root 32 को factorize करो, क्या लिख सकते है इसको 2 into 2 into 2 into 2, correct है देखो 2 का pair बना तो 2 बाहर इसका pair बना तो इसके बना एक 2 बाहर क्या रहेगे अंदर, 2 तो 2 into 2 का मतलब 4 root 2, correct है इसका मतलब B, C के बीच की distance कितनी है, 4 root 2, units निकल गया जाती है, अब हम लोगों को calculate करनी है, किस के बीच की distance, point A और C के बीच की distance ठीक है, तो point A और C के बीच की distance जब निकालनी है तो क्या करना है, एक point के coordinates को x1, y1 और दूसरे point के coordinates को x2, y2 consider करना है और क्योंकि ये negative coordinates हैं तो इसको तो x1, y1 ही मानू और आब इसको क्या मान लोगे आप x2, y2, चलिए निकालिए AC यानिकि A और C के बीच की distance तो क्या हो गया, x2 minus x1 और x2 कितना है, 1 और 1 मैंसे minus करोगे, minus 2 को तो minus minus plus, तो 1 plus 2 का whole square, plus y2 y2 कितना है, ये 5 मैंसे minus करोगे, minus 1 को तो minus minus plus, और ये 1 हो गया ठेक है, अब देखो 1 plus 2 का मत्दब 3, तो 3 का square, और 5 plus 1 का मत्दब क्या हुआ, 6, तो यहाँ पर लिख सकते हैं हम लोग 6 का square, so 3 का square का मत्दब 9, और 6 का square का मत्दब 36 so 9 और 36 कितना हो गया, ये हो गया, 45 और इसको क्या लिख सकते हैं, 3 root 5 units, यानि point A और C के बीच की distance कितनी हो जाती है, 3 root 5 units हो जाती है, अब हम लोग इतना करने के बाद में क्या देखेंगे कौन सी दो छोडी distances है, चीक है तो भई, ये क्या है, हम लोगों के लिए root 5 है, देखो ये root में है चीक है, root 5, और यहाँ आप सिर्फ कौन सा number देखेंगे ये root वाला number, ये root 32 है, और यहाँ ये क्या है, root 45, इनको calculate मत करिएगा चीक है, इनको compare नहीं करना है so root 5, root 32, root 45, सिर्फ हम लोग इन numbers को देखेंगे, ये चेक करने के लिए कि कौन सा बड़ा number है तो भई, root 5, root 32 और root 45 में से कौन से दो छोटे numbers हैं, ये दोनों चोटे numbers है, क्या इन दो numbers का sum, 45 के equal है, यहाँ पर इन numbers को plus नहीं कर देना है, remember one thing root 32 को आप जब plus की form में लिखोगे, ये तो सिर्फ हम लोग compare करने के लिए देख रहे हैं, जब इसको लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, 4 root 2 लिखेंगे, और इसको लिखेंगे तो क्या लिखेंगे 3 root 5 लिखेंगे, correct है तो हम लोग देख रहे हैं कि ये जो दो छोटे numbers है, ये root 5 है और ये 4 root 2 है, जब इन दोनों को plus किया जाएगा, तो क्या 3 root 5 आ सकता है नहीं आ सकता है, ठीक है, तो हम given 3 points are are not collinear ठीक है, तो इसका मादब क्योंकि 2 छोटी distances का sum तीसरी यानि की बड़ी distance के equal नहीं है, तो इसका मादब भी 3 points collinear नहीं है, अगर collinear होते हैं, तो ये sum कैसा होता, equal होता बड़ी distance के, आथि की बात, आप लोगों को समझ आ गई है, अगर ऐसा है, तो प्लीज वीडियो को like कर दें, चैनल को subscribe करना और बाकी की questions के लिए playlist में चले जाए, और बहुत सारे questions मैं आप्लोड किये हैं, मैं फिर से आता हूँ एक नए question, एक नए concept के साब में, till then keep learning and thank you for watching this video